और न्यूजिन फोकस कौन कौन सी रहेंगी जरा इस पर भी एक नजर आज के शो में वो खबरें जो फोकस में रहेंगी सबसे पहले बात होगी मध्यप्रदेश और 36 गड़ में चुनाव की जहां प्रिचार का शोर आज ठम गया है 36 गड़ में दो चरणों में मद्दान हो रहा है पहला हो चुका है दूसरा अब 17 को होगा और मध्यप्रदेश की सारी सीके पर क्या समीकरण है इस पर होगी आज बात इसके लावा उत्तरकाशी का भी अपडेट लेंगे चार दिन से 40 मद्दूर फसे हुए हैं तमाम दावों के बावजूत प्रशासन के कि उनको निकाल लिया जाएगा अब तक निकाले नहीं जा पाए हैं मद्दूर क्या स्थिती अपडेट है ये पूरी समिक्षा आगे इसके लावा आज बड़ा दिन है भारत के लिए न्यूजिलेंड के साथ सेमिफाइनल चल रहा है सेमिफाइनल मकाबले में भारत ने शानदार आज बैटिंग करते हुए एक बड़ा टागेट दिया है न्यूजिलेंड के सामने 398 रनों का लेकिन उसको उसका पीछा करते हुए किस स्थिती में है न्यूजिलेंड ये भी आपको बताएंगे आके और इसके अलावा आज एक और हमारी important story होगी अंगदान से जुड़ा हुआ एक बड़ा ही विचित्र डेटा सामने आया है जिसके मताबिक सबसे जादा महिलाएं ही अंगदान कर रही है पुरुषों के मकाबले हर पांच मेंसे चार महिलाएं जो हैं दोनर्स जो हैं वो महिलाएं हैं पुरुष क्यों हैं पीछे महिलाएं ही तूँ ये दारूमदार समाल रही है इस पर होगी आगे बागत और अब फड़ा फड़ा इंदास में देख लेते हैं दिर्मर्केट वो खबरें जो रही सुबह से लेकर शाम तक सुर्खियों में तो चुनावी माहौल चल रहा है राजस्तान विदानसवा चुनाव से पहले बीजेपी ने बागियों पर आक्शन लेना शुरू कर दिया है पार्टी ने पूर विदानसवा द्यक्ष कैलाश मेगवाल को बीजेपी ने पार्टी से निश्कासित कर दिया है बीजेपी के उ जब उन्होंने चुनाव लड़ा तब उनकी उम्र 84 साल थी और केलाश मेगवाल पूर में केंद्रिय मंत्री भी रह चुके हैं उन्हों के साथ योड़ा इक साल गया एक साथ जीत रहे हैं फिर से और काम प्रदेश के फूर उपमुख्य मंत्री सचिन पालेट ने काम करने का अपना मंत्र बता दिया है उन्होंने का कि कॉंग्रिस प्रमुक्व वल्लिकार जुन खडगे राहूल गांदी की सला के मुताबिक राजिस्तान में माफ करो भूल जाओ आगे बढ़ो के मंत्रु के साथ को काम कर रहे हैं लेकिन इन दोनों दिगजों के बीच हुई खीश्तान और जैपूर से दिली तक चली तौकियों की कहानियां इस तस्वीर को अलग और भोचक बना रखे बीजेपी नेता और केंदी गऑगबह राजय मंतरी नेतियानन राए ने लालू यादव के उस बयान का ज़वाब दिया है जिसमें लालू पसाद ने का था कि राबड़ी को सींम नहीं बनाता तो क्या उनके बत्ति मेरे को बिच्बास नहीं करते नित्यानन्द ने ये भी बताया कि जब विदायक बने थे तो उनकी पिताजी मुख्या थे, उन्होंने मुख्या पत्याग दिया था, लालू यादव को वन्चपात की राजिती में विश्पास है, अगर लालू जी परिवारवाद की राजिती नहीं करते तो तेजस भी अमन्मन तरपाठी कि मुश्किलें फिर से बहुष सकती हैं, बस्ती की MPM L.A. कोट ने अपरण के मामले में अमर्मन तरपाठी के पेश नहीं होने पर भगोडा घोशित कर दिया है, इसके साथ ही बस्ती पुलिस का आदेश दिया गया है कि अमर्मन तरपाठी के घर की कुर कार लगाई और अमन्मन को खाजिफ कराने के आदेश दिये दिल्ली में इस वक्त प्रोडूशन का पहरा है बीते करियों से दिल्ली में जो हवा का स्तर खराप था वो खतरनाक स्तर आज भी बरकरार है राजदानी में हवा के साथ पानी भी दूशित हो चुका है एक तरफ दि प्रोडूशन का असर दिख रहा है प्रोडूशन की वजह से नदी के पानी में फिर से जाग बनने लगा है प्रोडूशन पर दिल्ली के पर्यावरान मंत्री गोपाल रायन ने बड़ी जानकारी दी है उन्होंने का कि एक्सपर्ट्स के मताबिक दिल्ली में अगले दो से तीन दिनों के अन्हों प्रोडूशन कम होने की संभाब रहे जमो कश्मीर के डोडा जिले के असार इराके में बुदवार को यात्रियों से भरी एक बस तीन सौ फीड गहरी खाई में गिर गई है साथ से में 36 लोगों की मात हो गई 19 लोग घायल है इनमें 6 की हालत गंभीर ह बस किष्टवार से जमो जा रही थी इस दोरान सदक से फिसल कर वो खाई में गिर गई बस में 55 पैसेंजर सवास थे हाथसा इतना भयानक था कि बस को काट कर अंदर फसे लोगों को बाहर रिकाला गया रेसक्यू टीम ने बताया कि घायलों को किष्टवार जिला स्पताल औ और डोडा के गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है प्रधान मुंतरी नरेंदर मोधी ने बस हाथसे में जान गमाने वाने लोगों को बरिजनों को दो लाख रुपए और घायलों को 50,000 रुपए मुआबजा देने की घोशना की ज़ए डिली में एक बार फिर अफसर वनाम सरकार की जंग तेज हो गई है मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल ने विजिलन्स मिनिस्टर आतीशी के रिपोर्ट पर LGV के सकसेना को पत लिखा है केजरिवाल ने चीफ सेकेटरी नरेश कुमार को तुरंत पत से हटाने और सस्पेंट करने के सिफारिश की है सीम ने मंतरी अतीशी को ये रिपोर्ट CBI ED को भी भेजने को कहा है रिपोर्ट को रिपोर्ट में बताया गया है कि दिल्ली के चीफ सेकेटरी के बेटे की कमपनी को 850 करोड रुपे का अनुचित लाभ दिया गया है चुनाव आयोग ने प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी के खलाव गलत और अपमान जनक टिपपणी करने पर प्रियांका गांदी और अर्विन केजरिवाल को कारण बताव नोटर जारी किया है बीजेपी ने प्रियांका पर आरोप लगाया था कि उन्होंने मद्यप्रदेश में पीम मोधी को लेकर जूटे और अस अत्यापित बयाद दिये वहीं बीजेपी ने आम आदमी पार्टी पर आरोप लगाया है कि उन्होंने सोशल मीडिया पर पीम मोदी को लेकर अप्माजनक वीडियो पोस्ट किया दरसल आम आदमी पार्टी ने मोदी और अधानिक के फोटो कोस्ट की और आरोप लगाया कि पीम उद्योग पती के लिए काम करते हैं लोगों के लिए नहीं इनी शकायतों को लेकर चुनावायोग ने 16 नमंबर को रात आठ बजे तक दोनों नेताओं को जवाब देने के लिए कहा राजिस्तान में चुनावी पारा साथ में आसमान पर है लिकिन इसी बीच एक दुखत ख़बर आई है पार्टी के वरिष्ट विधायक कुनर के निधन पर मुक्यमंत्री अशोग गैलोत ने ट्वीट करते हुए एक्स पर लिखा और शोग जाहिर किया सीम गैलोत ने पोस्ट में लिखा कि कुनर साहब का निधन कॉंगरिस पार्टी और राजस्तान की राजनीती के लिए अपूर्णी अक्षती है के दारनाथ धाम के कपाट शीत काल के लिए आग सुबह साड़े आठ बजे बंद कर दिये गए शेश पूजा अरशना के बाद चली विग्रह डोली शीत कालीन प्रवास के लिए रवाना हुई इस मौके पर सैक्णो भक्त बाबा की जैकारे लगाते हुए दिखाई दिये बाबा की चल उपसब विग्रह डोली धाम से शीत काल गदिस थल उंकारेश्वर मंदिर उखी मठ के लिए प्रस्तान करते हुए रात्री प्रवास के लिए पहले पढ़ा रामपुर पहुँचेगी और बाबा 17 नवंबर को उंकारेश्वर मंदिर में विराजमान हो जाएंगे और आईए अब शुरू करते हैं हमारी कवस्टोरी तो पांच राज्यों में विदानसभा का चुनावी माहौल बना हुआ है म्रिजोरम में तो मद्दान हो चुका है पूरा 36 गड़ में पहले चरण का मद्दान पूरा हो गया है अब दूसरे चरण के लिए चुनावी प्रचार आज थम गया इधर मध्यप्रदेश विदानसभा की सभी सीटों के लिए चुनावी शोर थम चुका है दोनों जगा 17 नवंबर को वोट डाले जाएंगे मध्यप्रदेश की मौजूदा स्थिति की अगर बात करें तो कुल 230 सीटों में बीजेपी के पास 127 सीटे हैं जबकि कॉंग्रेस के पास 96 सीटे हैं और वहीं अन्ने के पास 7 सीटे हैं 36 गड़ की बात करें तो कुल 90 सीटों में से बीजेपी के पास 13 सीटे हैं कॉंग्रेस के पास 71 सीटे हैं और अन्ने के पास 5 सीटे दोनों इराज्यों में कॉंग्रेस बीजेपी के बीच काटे की टकर मानी जा रही है पुचार के आखरी दिगजो ने पूरी ताकट जो की दिगज नेता अपने अपनी पार्टियों के लिए जीत का दावा कर रहे है आज समझने की कोशिश करेंगे कि माहौल क्या है कौन किस मुद्दे पर चनाव लड़ रहा है और किस का पर लड़ा है भारी बहुती खास महमान इस वक्त हमारे साथ जोड़ चुके हैं और दोनों पत्रकारिता के महतवपूर हस्ताकश्वरों melhores एक हैं हमारे साथ अकुष्री बास्तर वरिश्ट पत्रकार जोड़ चुके हैं बहुत-बहुत सपागत है सर आपका हमारे शोपत और राहुल देव सर्व भी हमारे साथ जुट चुके हैं वरिष्ट पत्रकार और टिपणीकार है राहुल सर आपका भी बहुत-बहुत स्पाकत है मैं अकुजी चर्चा की शुरुवात आपसे करना चाओंगा और थोड़ा सा चतिसगर में तो पहले फेस में हमने काफी कुछ एक थाहा लेने की कोशिश की कि महाँ पर चल क्या रहा है लेकिन मद्ध्रदेश में इस मक्त क्या माहौल है काटे की टक्कर बताई जा रही थी लेकिन अब जैसे जैसे चुनाम नजदीक आ रहे हैं कुछ बदलाव आप देख रहे हैं या स्थिति वही है काटे की टक्कर वाली देखे मद्ध्रदेश की अगर आप बात करें तो सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगा कि मद्ध्रदेश में छे महने के पहले जो स्थिति थी वह बिलकुल हवा एक तरीके थे शिवरातिंग के खिलाव थी या ऐसा माहौल बना था कि कमलनात काफी आगे चल ले थे लेकिन धीरे धीरे इस्थितियां बदली हैं और अब हालत यह है कि काटे की टक्कर से थोड़े आगे होने की इस्थिति में दोनों ही दल है अब है कौन सा यह जगे जगे के हिसाब से अगर आप बोपा और उसके आज़ पास बुदनी या इस तरफ बढ़ते हैं या विदीशा की दरफ बढ़ते हैं तो आपको लगेगा कि वहाँ पर भाजपा का एक तरीके से दबतबा है लेकिन छेन्वाडा की तरफ चले जाते हैं बिंदी की तरफ चले जाते हैं तो वहां दूसरा हिता होता है मैं भी गया भी था मद्द प्रदेश के दोरे पर और उसमें मैंने काफी कुछ समझने की उत्यती की आश्चर तो मुझे तब होता है जब आप किसी एक शेतर में जाते हैं तो वहां बिलकुल भी ऐसा मान के हम चल रहे हैं कि 18 साल थे बीच का एक दोर अगर आप सवा स साल का कम अलाजी का हटा दें तो शिवरा सिंग चोहान है तो अतना पीरिड बहुत काफी है अच्छे ते अच्छे नेता के लिए कि उसके खिलाब काफी कुछ माहौल हो लेकिन वहां बिलकुल ने जराता है लेकिन दूसरे तरफ कुछ शेतरों में ये होता है कि हां लगता हूं कि एक जो बड़ा योगदान है वो लाडली योजना का है और लाडली योजना में आलम ये है कि नबे परसंट लोगों को पैसा मिल चुका है जो उसके उप्यूक थी एक करोड एकतिस लाख महिलाओं को पैसा मिला है किसी भी गरीब आदमी को और खास तोर से जिस पांच महने से जा रहा हो तो एक बड़ा इंपैक्ट करता है उसका आधार है उसका आधार ये है कि आप पिछले चुनाओं में जब लोकसफ़ा का चुनाओं हुआ था तो प्रधान मंतरी ने दो हजार रुपए देने की प्रक्रिया शुरू कर दी थी और शाह तीन किस्ते ही जा पाई थी दो दो किस्ते जा पाई थी और फिर चुनाओं की घोशना हुई और गोशना में राहूल कांदी ने 72 जार रुपए साल देने की घोशना की थी लेकिन जब नतीजे निकले तो वह ज्यादा बड़ी जो डिलीवरी हुई वह ज्यादा फरक पढ़ रहा है और और फुकता हार मैं आधिवासी इलाकों का जो पूरा बेल्ट है मैं उस पर जरूर लूँगा मैं लेकिन राहुल जी के पाँ चलना चाहूंगा राहुल सर पॉंग्रेस के स्थिति आप क्या देख रहे हैं दिग विजे सिंग और कमलनाद ऐसा लग रहा है कि शुरुवाती कि दोनों के बीच में कुछ खटास देखने को मिली एकाद कुछ क्लिप्स जो हैं और वट्सैप ग्रूप के जो मैसेज़ेस हैं एक दूसरे के प्रती जो कटाक्ष भरे शब्थ है वो वाइरल हुए और ऐसा लगा कि दोनों के बीच में कुछ विरोधा भास है विचारों क लेकिन अब लग रहा है कि बड़ी ही खुबसूरती से अब चीजों को बांट दिया गया है बहुत जादा मीडिया में इंट्रव्यूस भी नहीं दे रहे हैं खास तोर से दिगवीजे सिंग तो कुछ नजर आ रहा है मत्रदेश में कॉंग्रिस की एक अलग रणनी थी दो पड़े चेहरों के साथ चलना और वो भी ऐसे चेहरे जो बहुत जादा आपस में गर्माहट नहीं है उसके बावजूद देखे इसको दो तरह से देख रहे हैं लोग कुछ लोगों को यह लगता है कि यह इन दोनों की दोनों की आपस में समझ बन चुकी है और यह मिली कु खटास हो आपसे रिष्टों में जो पुरानी रही है उसका एक इतिहास है लेकिन इतना तो तय है कि जहां तक चुनाओ का संबंद है चुनाओ अभियान का संबंद है और उसके प्रबंद का संबंद है दोनों कोई कमी नहीं रख रहे हैं दोनों अपनी पूरी दाकत लगा इसलिए उससे उसको परिणामों को बहुत प्रभावित करने वाला एक तत्व मानना मेरे साब से चीक नहीं होगा हमें दूसरे चीजों की और देखना चाहिए और अकू वहा हुआ है और वो जो कह रहा है अब मैं उससे अलग कैसे कह सकता हूँ अब मैं लिए बड़ा संकोच है क्योंकि मुझे भी उन से सीखना है भी लेकिन आपको क्या लग रहा है सर शुरुवात में जो लग रहा था ऐसा लग रहा था कि तमाम जो सर्वेज हैं और जो वर्ड अफ माउथ भी एक तरह से जो कहा जा रहा था कि कॉंग्रिस के पक्ष में खास तोर से है और ज़्यादा मुझे नहीं होंगी कॉंग्रिस को एक कमफरिटिबल मिज़ोरिटी में आने में लेकिन पिर का ही जा रहा कि धीरे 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 बीजेपी ने भी अपना कैमपेंड आगे बढ़ाया और अब पकड़ मजबूत कर ली है आपका आतरी यह सही है कि यह महौल कुछ बदला है जो रिपोर्ट्स आई हैं वो निश्चि प्रदेश में वैसे तो सभी जगा अलग-अलग शेतर में बटा हुआ है वहां का राजनेति को चुनावी माहौल और वहां की फष्टभू भी और वहां का वेवहार भी तो आप अगर उसको बांट कर जब देखेंगे तब शायद बहतर हमें समझ में आएगी कई जगा जि जिनको फायदा मिला है जैसा अकुभ बता रहे थे हम लोग भी जानते हैं जिनको फायदा मिल चुका crist से प्रभावित होंगे और खोश होंगे दूसरे की और दूसरी जगा से केवल वाइदे हैं यहां से मिल चुका है एक दूसरा वर्ग है जो युवाओं का है वो बहुत बड़ा वर्ग है अपने आप में वो एक अलग तरह से देखते हैं उनकी सोच नहीं होती है पारंपरिक नहीं होती है युवाओं में मैं पाता हूँ कि बदलाव की इच्छा बहुत प्रबल है क्योंकि 18 साल बहुत होते हैं किसी भी एक व्यक्ति के लिए या पार्टी के लिए अभारे जैसे विटापून देश में अब जो पिछरे वर्ग हैं कॉंग्रेस के जो मूल अधार रहे हैं वो उसका पिछरे वर्ग, अतिपिछरा वर्ग और अधिवासी मध्यप्रदेश में आधिवासी वोट परंपरा से कॉंग्रेस को बीजेपी की तुलना में ज्यादा पड़ता रहा है जहां जहां वो प्रमुक हैं आप देखिए और इस चुनाओ में भी वो एक बहुत प्रमुक वर्ग हैं जो प्रमावित करेंगे बहुत बड़ी संख्या में परिमार में मात्रा में उनको तो मुझे लगता है कि वो अभी भी कॉंग्रेस के साथ हैं उनको भी पोशित करने में कोई कमी नहीं रखी है अभी तो बाइदरी कर सकते हैं लेकिन कमनलाद को जितनों समय मिला उन्होंने उसकी कोशिश की थी उनको इसना इलाका भी उसी में आता है तो मैं यह कहूंगा कि काटे की टकर तो है और हमें यह याद रखना चाहिए कि वहाँ पर जो वोटों का अंतर पिशली बार भी था दोनों पार्टियों में वो एक प्रतिशत से भी कम था तो आदे प्रतिशत का इधर उधर भी वो किसी भी तरफ पलड़े को जुगा सकता है इसलिए सीधे भवश्वानी करना इस समय बहुत कठिन होगा अब अकू सर ने जो पिशली बार अपना स्टेटमेंट जहां पर खत्म किया था वो आदिवासी इलाखों के तरफ बढ़ चुके थे हमने उन्हें रोका क्योंकि हम अलग से बात चीत करना चारे थे और उसका जिक्र राहूल सर ने भी किया 24,000 करोड के वेलफेर ट्राइबल की बात करी है रीसेंटली प्रदाल मंतरी नरेंदर मोदी ने जन जाती है गौरफ दिवस के मौके पर अकू सर कुछ आप देख रहे हैं बीजेपी भी कोशिश करी जैसा कि विशलेशन राहूल सर ने दिया कि आदिवसी बेल्ट पर परमपरागत रूप से पकड़ रही है कॉंग्रिस की लेकिन इस बार कुछ नई रणनीती के तहट कोशिश की गई है बीजेपी की कितनी कामियाब हो रही है तेकि ये भारतिन तपाटे के बारे में कहा ता रहता है कि रणनीती की रूप से काफी सोच समझ की काम किया जाता है आज बिर्सा मुंडा की तो वो आयोजन था तो वो आयोजन भला ही तब एक जगे पर हो लेकिन उसका असर दोनों राज्यों पर पढ़ना है इसी तरीके से आदिवासियों के लिए विशेश रूफ से जो अवियान चलाएगे हैं जो नीतियां चलाएगे हैं अगर उस सही जगे पर पहुंच जाती हैं तो निश्य जगे पर लग जाती है तो निश्य रूफ से उसका फाइदा भारतिन ता पाटी को मिलेगा मुझे दूसरी दिक्कत नजरा रही है मुझे दूसरी दिक्कत इसलिए नजरा रही कॉंगरेश जो इस दोड़ में एक जहां हजार मीटर की दोड़ दो खिलाड़ियों के बीच में थी तो कमलनाथ बहुत तेजी से दोड़े शिवराज सिंग्चोहान कमजोर थे शक्ती में भी कमजोर थे तो धीरे धीरे दोड़ते लेकिन उनको जो तमाम तरीके के तरल पधार पदाय पिलाए गया तो उससे वो थोड़ा आ गया है कमलनाथ के साथ दिक्कत उनकी उम्र की भी है और जहां शिवराज जो हैं साथ-ाठ सवाएं रोज कर रहे हैं कमलनाथ एक या दो में ही हाफ जा रहा है और अंतिम तक तक जाते-जाते क्या वो क्रॉस कर पाएंगे ये हमें देखना होगा दूसरा जो सबसे बड़ा मामला है जिसको हम सब को ध्यान रखना होगा वो ये है कि कॉंगरेस ऐसा लग रहा प्रचार में जहां पर विजाईए आपको कॉंगरेस का बहुत ज़गा प्रचार नहीं नगने जरा रहा हैं कांग्रिश के लोग, बहुत पोहिटे नहीं जरा रहें, ऐसा नहीं हो रहा है कि जिसे भारती जिन्ता पार्टी का प्रचारतंतर है, कारगरता तंतर है, वो एक एक जगे जा जा करके काम कर रहा है जो दिखता है लेकिन उनका नहीं दिखता है या तो फिर यह है कि वो अतियात बिश्वाती हो गए हैं और एंटी जो वोट इस्टेबलिश्मेंट के पढ़ने हैं वो उस पर आधारित हो गए हैं वो उन्हें सोच रहे होंगे कि तो अगर इस पर है तो मुझे लगता है कि कंग्रेट दाओं खा सकती है मुश्किल होगी उसको अगर यह सोच है कि अपने आप सब कुछ है तो शिवराज के खिलाफ वाला मामला चल रहा है तो क्यों क्यों कि फिर बाद में दीरे जब आदमी तुलनात मकरूब से बात करता है कि किसको लेसर इवल राजनीट में हम लोग शब्द इत्तमाल करते है राहूल जी खफा हो जाएंगे कि मैंने ये शब्द इत्तमाल क्यों किया है हिंदी में मुझे करना था ही ता लेकिन जो कम्मुनिकेशन में जो समवाथ की शहली में है उसमें ये मुझे ज्यादा किसे जा सकता है ये उसकी एक लड़ाई है और उसमें कौन आगे निकलता है कैसे निकलता है रणनीतिक रूप से कौन आगे जा पाता है मुझे उसी में थोड़ा सा लेकर के संदे है और उसी को लेकर के मैं थोड़ा हैरान परेशान होता हूं कि कॉंग्रेस एक जीती वी ब पार टिर ते टाहन को लगाद करें थोड़ी भूत वह प्रतिर तुजर टूप करें pega करें तो उनकी तुड़र्यों को हो रहा है कि आज पास की चार पांच छे सीटें अगर फाइदे में आ जाती है तो वही फाइदा 20 मैं संख्शेप में आप से थोड़ा समझना चाहूँगा क्योंकि शुरुवात में आपने अपने उद्भोधन में कहा कि कमलनाथ की उम्र जो है वो हावी हो रही है और उनका वो कितना आगे वो इतना एनरजी के साथ काम कर पाएंगे यह संदेहासपद है और दूसरी तरफ आप कहरें कि दिगविजे नय पत्थे में चले गये हैं तो फिर क्या कांग्रिस के पास थेती क्या बची तो रहे हैं दूसरे उनकी विशेशता हैं कमलनाथ मेनिगमेंट बहुत अच्छा करते हैं कमलनाथ जो चुनाव लड़ने के लिए विवस्थाओं की जरूरत होती है उसके वो विशेशा के माने जाते हैं और ये उन्होंने करके दिखाया आथ चे मैंने पहले अगर पार्टी इस हालत में थी कि वो बहुत आगे तक थी तो उसके पीछे कारण थे तो वो कारण मैंने आपको बनाएं लेकिन बाद में आपको जो तेजी आखरी पर जब जीत की रेखा पार करनी होती है तो रफ्तार तेज करनी होती है आप सिर्फ उस पे आधारित नहीं हो सकते कि पीछे जो आदमी है वो बहुत दूबला पतला है उखात और तो चुनाओ में तो चुनाओ में ये नहीं कर सकते मैं राहूल सर के पार जाओंगा मैं बस थोड़ा सा आपने जो आकलन किया दिगविजे सिंग बनाम कमलनाथ का मैं थोड़ा सा इसको उसके बाद मुझे राजिस्थान पर भी बात करनी है थोड़ा सा संक्षेप में राहूल सर अगर दिगविजे सिंग के स्थिति के बारे में अगर आप आकलन कर पाएं क्योंकि कहा ये जा रहा है कि काफी सक्रिया हो गए है जैसा मैंने कहा मीडिया में वो जादा इंटर्व्यूज नहीं दे रहे है फोकस होके पिछले कुछ दिनों में उन्होंने साथ-ाठ कॉंसिट्वेंसी कवर की है लोगों से जाकर परसनल कनेक्ट बनाने की कोशिश कर रहे है क्या आपको लग रहा है कि एक नई उर्जा के साथ वो बाउंस बैक करेंगे कॉंग्रेस के भीतर ही मुझे नहीं लगता कि दिग्विजे सिंग में अब दोबारा मुख्यमंत्री बनने की महत्वा कांक्षा बची है या उसकी बहुत संभाबनाय बची है और वो एक रिथार्थवादी आदमी है और जवहारिक आदमी है उनको अस्तुतिति का पता है अब उजह नहीं लगता कि वो अपने इस किसी तथकतित नत्वा कांक्षा के लिए अपने प्रयासों में कोई कमी रखेंगे या कॉंग्रेस को पूरी जीत हासल ना हो उनकी कमी की वज़े से कोई नुकसान हो जाए ऐसा करने से वो बचेंगे वो कई बार मुक्यमंत्री रह चुके हैं और उनको प्रभाव है पार्टी पर वो रैसे भी उनकी सक्रीता यहाँ ज्यादा रही है अगर वो उन्होंने बढ़ाया है तो मैं समझता हूँ इसको कॉंग्रेस के सक्रीता बढ़ाई है तो इसको कॉंग्रेस के पक्ष में जाने वाली बात मानना चाहिए अब किसी के मन में क्या होता है तो हम नहीं जान सकते लेकिन किवल अनुमान लगा सकते हैं लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस समय वो कमनलाथ के नित्वतों को कोई शनोती देंगे या उसमें कोई अरंगा लगाएंगे क्योंकि ऐसा करना किसी के भी हित में नहीं होगा उनके अपने हित में भी नहीं होगा और अगर पार्टी का नुकसान होता हो तो फिर उनका फायद करना इस समय परिशितियां उसके निकुल मुझे नहीं लगती इसलिए मुझे नहीं लगता कि वो इस होड में होंगे ठीक है सर ये थोड़ा सा हमारा एक जो धरातल पर जो विशलिशन होना चाहिए तमाम निताओं के बारे में वो हमने जरूर करने की कोशिश करी थोड़ा को देखने की कोशिश की थी मैंने निश्चित रूप से 36 गड़ में भूपेश बगहल ने जो बढ़हत हासिल कर रखी थी वो आज ते 15 दिन पहले जब मैं गया था तब तक उनको हासिल थी विरूरी तरीके पे हासिल थी लेकिन कुछ लोगों का कहना है और जो मीडिया में आ रहा है महादेव एप को लेकर के जो बवाल हुआ पिछले एक हफ़ते साथाट दिन में उसको जरूर ध्यान में रखते हुए कुछ ऐसा कहा गया कि छवी उनकी खराब हुई है लेकिन मेरा मानना है कि एक सिर्फ मामले से छवी बहुत ज़्यादा बदलती और बनती नही है महादेव एप ऐसी चीज नहीं है जिस से पूरा जो 36 गड़ का आधार है गरीब गरीब लोग बहुत निचले इस तरह पे बहुत ज़्यादा लोगों का वोटर्स का ज़्यादा होना तो उनको वो जो ज़्यादा मिल रहा है पहले से इस बहुत ज़्यादा मिल दिया जा गोशिश की इसमें कोई संकोच दी जैसा है जमीनी नेता मद्द प्रदेश में शिवरास तिंग चोहान है जहां जाए वहाँ बठा दीजे जहां चाहे वहाँ बात कर लीजे वैसे ही नेता उन्होंने अपने आपको साबित किया और वो भी बहुत कम समय में बूपेश बग देख थे और उसमें जीत हासिल की तो इसलिए उनको मुकमतरी बना दिया गया लेकिन उसके बनने के बाद उन्होंने आधार अपना और मजबूत ही किया कम जो नहीं किया दूसी तरफ भारती ने रमन सिंग चार साल तक गायब ही रहे ना तो वो गायब रहना उनका बहुत पार्टी को नुकसान कर सकता है ये बात दूसरी के संग उन्होंने अपनी तरफ से बहुत सारी कोशिश की जिनको मान नहीं मिला जो साहू समाज और बाकी लोग उसको उठाने की कोशिश की है कारकरताओं के तर पर हुआ है लेकिन परसफशन के तर पर बुकेश बगेल राउल सर अभी आपको क्या नजर आ रहा है राजस्तान में आज ही बड़ी सुर्खियों के साथ खबर वहाँ पर आई किस सचिन पाइलिट और गहलोज जो है उनमें एक बार फिर से गलवईया नजर आ रही है एक साथ सब कुछ भुला कर आगे बढ़ते हुए नजर आ रह ने अच्छे से मैनेज किया एक दूसरे का साथ आपको लग रहा है ये काम कर पाएगा इस बार कॉंग्रेस के लिए सर या ये गड़वड कर देगा देखे राजस्तान में भी सिती मध्यपदेश जैसी है अगर दोनों पार्टियों की साथ एक शक्ति और वोट शेयर के बारे में बात करें तो वहां भी अंतर बहुत कम है पिशली बार भी और कई बार से कम रहा है और वहां पारंपरा भी यह हर बार वहां पर सरकार बदलती है तो इस बार सरकार बनाने की बारी उस इतिहास के राजस्तान की इतिहास के अनुसार कॉंग्रेस की बीज़पी की है तो अब समस्याइं इस तरह की जो आपने बताया कि पाइलेट और गहलोत की जो समस्या थी टकराओ था वैसी वैसा ही टकराओ थोड़े और ज़्यादा लोग जिसमें शामिल थे वो बीजेपी में भी दिखता था हम जानते हैं कि क्या सिर्थी थी बीजेपी हाइकमान और वस सुन्दरा राज्यक बेना काम नहीं चला आउंतर तक एक सस्पेंस बना रहा फिर उनको लिया गया उनके लोगों को भी लिया गया तो अंतरिक समस्याएं सब जगा हैं और राजस्तान में तो दोनों में लगभग बराबर किये हैं खुले विद्रो भी वह हुए हैं वहाँ होता है हर चुनाओ में उसका एक अभियान का उनकी सम्हाओं का एक असर पड़ता है उनके रोड शोस का एक असर पड़ता है वो कितना पड़ता है इस पर विवाद हो सकता है बहस हो सकती है लेकिन वो दिश्चत रूप से पड़ता है एक माहौल बनाने में वो एक बहुत क प्रतिशत से लेकर तीन चार प्रतिशत तक वोट को प्रभावित कर सकते हैं जहां जहां वो जाते हैं तो इसको भी मैं अगर शामिल करके कुल सिजी को देखूं तो बीजेपी के पक्ष में पलड़ा फुर ज़्याद आभारी है। प्रतिशा बटा हुआ नजर आता है थोड़ा जो रिसोर्सेज हैं उसकी भी कमी नजर आती है राहुल गांधी इस वक्त क्योंकि सबसे बड़े चेहरे यही माने जा रहे हैं आकू सर मैं आप से शुरू करूँगा बड़े संक्षेप में कहीं कोई उनकी व्यक्तिकत छवी मे में उनकी सक्रियता में या उनका जो व्यक्तिकत रूप से राजनेतिक जो कद है उसमें कोई उच्छाल या उसमें कोई घटाव आप देख रहे हैं इन चुनावों में लेकिन दिक्कत कहीं और है दिक्कत प्लैनिंग में है एक आदमी हफते पर जा करके लग्दाक में रहने लगता है तो क्या फाइदा होगा एक शीट लग्दाक की है और वो भी कब जब चुना होगा एक आदमी अचानक जो है उसकी प्रात्मिकताओं में कितना मद्बरदेश है कितना राजित्थान है कितना चर्तित गड़ा चर्तित गड़ा तो नजर आता है लेकिन राजित्थान और मद्बरदेश उतना नजर नहीं आता पता नहीं क्यों जबकि मद्बरदेश के बारा में कहा जाता था कि वो बह पर रहाती हैं भोपाल थे वो कई बार थोड़ा सा सोचने पर विश्च करते हैं लेकिन क्योंकि भई वह हम से तो अकल बंद ही जाता हम अपने तरीके सा सोच रहें नेता हमेशा अपनी अकल मंदी से काम करता है वो हमारे कहने ते कि वह इतने उडर जावान नहीं है जैसे प्रदानमंदी करते हैं तो यह उनका मामला है उनोंने सोच रख रखा हुगा ति फिलांगना में जादा लगा रखी और वह सकता है उनको फलिवूद भी ब्हों कितनी होती है किस हद तक होती है बाधा रेखा ते पार पराप आती है नहीं करा पाती है लेकिन जैसे भरती इंता पार्टी ने है तो वो फोकस्ड राज्जों में रखी है और जहां उनको संभावनाए जादा रखी है वहाँ पर भी और दूसरी जिके दिखाने के लिए भी आप जाएंगे तो एक उसमें एक बायस नजर आता अगर आप दक्षण पंथी लोगों से मिलेंगे तो वो कहेंगे कि राहूल गांदी एकदम निश्क्रिय हैं वो कुछ नहीं है उनकी कोई राजनितिक रूप से कोई हैसियत भी नहीं और यदि आप थोड़ा सा उधारव लोगों से मिलेंगे तो वो कहेंगे कि नहीं साब राहूल गांदी में तो संभावना है कूट-कूट कर भरी हुई है एक स्वतंत्र टिपड़िकार होने के नाथ है आप राहूल गांदी की इन राजियों में स्थिति क्या आगते हैं वो किस तरफ जा रहे हैं उनका कद भी सक्रियता बढ़ रही है या वो ठहराओ है या वो नकारात्मक हो रही है भारत जोड़ो यात्रा के बाद राहूल गांदी की छवी में जो एक गुनात्मक्त बदलाओ और उच्छाल आया था उसमें आगे वो नहीं बढ़े हैं ऐसा मुझे लगता है उन्होंने उस अपने उसको सस्टेन करने की कोई बहुत मेहनत की हो ऐसा नहीं दिखता आप अभी हम लोगों उर्जा की बात कर रहे थे तो ये बात पहली बात ही है कि भाई उनकी प्रधान मंत्री से तुलना करने ही पड़ती है सब को क्योंकि बीच में और कोई है नहीं ज प्रश्ण है उसमें एक तो उनकी और से अपनी उतनी उतकता नहीं दिखती उनकी कोशिशों में प्रयासों में वो एक अलग लए पर चलते हैं अलग लए पर अपना उनका भियान चलता है उसमें अभी जैसे उले किया आप नहीं किया या हकु ने किया कि वो एक हफते के ल व्यक्तिय निता नहीं हैं, उनका काम थोड़ा सा ज्यादा एक उच्छ स्तर पर वैचारिक नित्रत्व लोगों को जोड़ना, अलग-अलग नए वर्गों को कॉंग्रेस से जोड़ना, युवाओं को जोड़ना, इस पर ज्यादा ध्यान कर रहे हैं, चुनावी रणीती, साफी वो छोड़ा हुआ है, और वो नेपथ्य में रहकर अपना वो काम शांती से करते हैं, उनके बारे में ज्यादा चर्चा हमें नहीं दिखती, एक बात ये भी है कि इस समय जो हमारा मास मीडिया है, टीवी बिशेश तोर पर उसमें हम सब को कारण मालूब हैं, लेकिन वो राहूल गांदी पर उतना ध्यान नहीं देता, उनको उतना दिखाता नहीं है, उनके करकमू और उनकी आत्राओं और शुभाई आत्राओं वगरा को भी उस सरह से नहीं दिखाता, जितना वो प्रधारमंत्री को या बीजेश पी के निताओं को दिखाता है, ये की कमी का हिसास हो सकता, ये मैसूस हो सकती है, तो ये भी एक बात है, बिलकुश, तो ये है पांचो राजियों में जो चुनावी मूड माहौल है, और कुछ नेताओं के बारे हमने पर्टिकुलरली बात किया और खासतोर से विपक्ष के नेताओं का हमने थोड़े सी एक ठा बास्तव सर, आपने वक्त निकाला हमाल लिये, राउल सर, आपका भी बहुत-बहुत धन्यवाद आपने हमाल लिये समय थी, इटावा में हम सफ़र ट्रेन में आग लगने से हड़कम्प मच गया है, रेलवे सुतरों से मिली जानकारी के मताबिक ट्रेन दिल्ली से पतार जारी है, उत्तरकाशी में रेस्क्यू आपरेशन का चौथा दिन है, सुरंग में फसे मजदूरों को निकालने का काम युद्दिस्तर पर चल रहा है, दावी यही किये जा रहे हैं, पाइप के जरिये फसे मजदूरों तक मदद पहुंचाई भी जा रही है, उन्हें निकालने के लिए दिल्ली से ड्रिलिंग मशीन बाकाइदा आज मंगवाई गई है, आला कि जैसे जैसे रेस्क्यू आपरेशन में देरी हो रही है, लोगों का सब्र का बांध भी तूट रहा है, जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं, चिंताएं बढ़ रही हैं, फसे म मदद पहुचाई जा रही है, इधर सरकार डेडलाइन बदलती जा रही है, सरकार ने आज शाम तक मजदूरों को बाहर निकालने का दावा किया था, फिर जिस तरह से रेस्क्यू आपरेशन में दिक्कते आई, मुश्किले आई, उससे सरकार के दावों पर सवाल भी उठ प्रशासन के दावों पर भी सवाल उठ रहे हैं, लेकिन अभी वहां के स्थिती क्या है, ये पातचीत करने के लिए इस पक्त मेरे साथ स्थानिय पत्रकार प्रदीप रावत रवाल्टा जुडेंगे, उनको कोशिश कर रहे हैं उनके साथ जुडने की, लेकिन अभी भी च जिनताएं खत्म नहीं हुई हैं, जिस दिन इस रेस्क्यू ऑपरेशन को खत्म करने के सबसे पहला दावा हुआ था, उस दिन भी हमने विश्टेशन करने की कोशिश की थी, जो प्रशासन कह रहा है कि शाम तक या 24 गंटे के अंदर उनको निकाल लिया जाएगा, उस दाव ये पाइप नहीं होता, तो मुश्किलें बहुत हो जाती, क्योंकि इसी के साहरे, वहाँ पर ऑक्सिजन भी भेजी गई, थोड़ा बहुत खाने पीने के सामान भी बेजा गया, और संपर्ग भी साधने की कोशिश की गई, लेकिन अभी भी एक बड़ा सवाल यही है, कि वह पर पानी और रिस रहा है, जब आप अंदर खुदाई करते हैं, तो बड़ा विकट परिस्थिती है, चुनौती पूर्ण है परिस्थिती, प्रशासन को स्वाभाविक रूप से चुनौतियां जरूर आएंगी, लेकिन ये जो दावे किये जा रहे थे, कि शुरुवात में हम 24 घंटे गंदर निकाल लेंगे, फूख फूख कर कदम रखे जा रहे होंगे, हम इस बात को समझ सकते हैं, लेकिन एक ठोस आश्वासन मिलना बहुत जरूरी है कि कब तक ये मजदूर बाहर आ जाएंगे, अपने परिजनों से सखुशल मिल पाएंगे, प्रदीप रावत जो इस्तिती है, ताजा इस्तिती वही है कि कल जो एक अगर मसीन जो वहां लगाई गई थी लोगों को मजदूरों को बाहर निकालने के लिए जिसका दावा भी किया गया था कि इस मशीन के जरिए बहुत जल उनको निकाल लिया जाएगा, लेकिन वह दावे पुरी तरह से अगर मसीन भी तोट गई और वहां जो प्लेट फॉर्म ता वह भी सरी रंग से काम नहीं कर पाया, अब यह उमीद जता ही जारी है कि जो नई मशीन मंगाई गई जिसके लिए एर फोर्स के तीन हर्कुलिस बिमान परियोग किये उनके जरिए मशीनों के पार्ट वहां जालू हो पाएगा लेकिन ये काम कितने देश में चालू हो पाएगा इसकी अभी इस पस्ता नहीं है कि ये कब चालू हो पाएगा, तो देखना होगा कि वह कितनी तेजी से काम पर पाते हैं प्रदीप आपने कुछ विजुल्स भी भेजे थे वहां से अंदर किया मुश्किल क्या आ रहा है वो जो वहां पर मशीने हैं वहां जाकर फैल क्यूं हो जा रही है प्रूर जहां मलवा गिरा हैं, वहां कुछ बोल्डर भी मलवे के साथ गिरे हैं, आलगी वहां बगड़े बोल्डर नहीं हैं। कि वहां एक गाडर बनाया जाना रही था उसका ट्रीजमेंट करते हैं इनको आगे बढ़ना चाहिए था वही पर हाथ साओवा और ऑस उस बक्त जहां पर हाथ साओं वहां दो मजदूर 5 मजदूर काम कर रहे थे उन मेंद सीन ऑपरेटर भी अन्मसीन ऑपरेटरों ने किसी त कि जो मचीने हैं पहले जिस मचीन को मंगाया गया मुझे लगता हूँ पुरानी मचीन थी इस बात का ध्यान भी रखा गया कि कितना ये गंभीर भी चाय है और कितना संबेदन मामना है इसके लिए एक बहुत अच्छी मचीन और हाई क्वालिटी की मचीन और हाई पाउर की संपर किया, एक जो अंदर जो कामगार हैं उन्होंने अपने बेटे से बात करी कि मैं ठीक हूँ अभी स्थिति क्या है, सम्ट कम्यूनिकेशन के स्थिति क्या है और उनको खाने पीने का सामान कैसे पहुँचाया जा रहा है? काने पीने का जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि काने पीने का जो भी हलक़नका सक्वान है उन fact की रूप यूजसा जा रहा है और जो यूज लेकिन अब धेरे-धेरे post जोट रहा है लोगों का धिएरे जभाव देने रगाए मजदूरों के परीजनों ने आज और मजदूरों ने वहाँ जबरदस परदर्सन किया पुलिस के साथ धका मुकी भी कुछ तश्वीरे सामने आई तो अब अन्दाजा लगा सकते हैं कि किशी का परिवार का आदमी चार दिन से एक ऐसी जगे पे हैं जहां ये इस पस्ट तोर पर पता नहीं कि कितने दिन में उनको बाहर निकाला जा सकेगा वो सभी सलामत बहार आभी पाएंगे तो लोगों का जो भैर्या है वो तूटने लगा है और अगर जल्द से इस सुरेशकों को कूछ पूरा नहीं किया गया पार यह क्या शुरु में वाकी टॉकी से बात हो रही थी आब उनसे बात क्या हो पा रही है बिल्कुल वाकी टॉकी उनके पास एक है उसी के जरी उनसे संपर्ग हुआ है और उन्होंने कुछ अपने आज की जो लेटेस्ट अभी जो कुछ देर पहली के बात है उन्होंने अपने ले कुछ खाने उने का तंबा को जैसी चीजे मांगी तो वह भी उनको प्रोवाइट कराई गई इस तरह की चीजों का दो द्यान लखा जा रहा है लेकिन आप कितनी जल्दी उनको निकाल पाएंगे ये देखने वाली बात है चलिए शुक्र ये है बिल्कुल शुक्र ये है कि उनसे संपर्क अभी टूटा नहीं है वाकी टौकी से बात चल रही है लेकिन जैसा प्रदी बता रहे हैं कि सब्र का बांध वहाँ पर जो परीजय ने उनका टूट रहा है कितनी जल्दी ये rescue operation पूरा होगा ये इस बात पर निर्भर करेगा कि कितनी गंभीरता से इसको सरकार प्रशासन और company प्रशासन ये तीनों लोग लेते हैं कोई कोता ही तो नहीं हो रही होगी हम ये तो नहीं कह सकते अपनी तरफ से युद्विस्तर पर काम हो रहा होगा लेकिन उसके results जब सामने नहीं आएंगे तो लोगों में रोश होना स्वाभाविक है बहुत बहुत धन्यवाद प्रदीप इस तमाम जानकारी के लिए बल्लेबाजी करते हुए जैसा सब लोग जानते ही है कि 258 वनों का टागेट दिया हुआ न्यूजिलेंड के सामने कि लिए तो आज पूरे जी और 398 रनों का लक्ष का पीछा करते हुए अभी जो न्यूजिलेंड की टीम है वो 213 रन बना चुकी है दो विकेट के नुकसान पर टागेट बड़ा है 398 का और विलियमसन अभी क्रीस पर है साथ ही साथ मिशल भी है जो कि 98 रन बना चुके हैं उनका भी शतक आने वाला ह सिर्फ दो रन दूर है इस वक्त की जो ताज़ा अपडेट आपो दे रहे हैं आप चलते हैं जरा ग्राउंड पर ग्राउंड स्टेडियम से थोड़ा सा बाहर कुछ लोगों से बाचीत कर रहे हैं लगाता और सारो हमारे समभादा था और मूड माहौल विजने की कोशिश क करने हैं ओवर टू यू सौरब बताइए क्या स्थिती है अब ऐसा लग रहा है कि जम गई है न्यूजिलेंड तो धड़कने तेज तो हो गई है मिचल का शायद शतक भी आने वाला है अभी क्या स्थिती है जिस स्थिती स्टेडियम के अंदर है उसी तरह की जो स्थिती वह स्थिट यहां कुछ पहर हम देख पा रहे हैं हमाएं इससाथ यहां कुछ फैंस जुड़े हुए हैं आई ए फैंसे समझते हैं कि मौजूदा स्थिती को देखते हुए उनका क्या कहना है अगर और आगे जाके अगर थर्टी ओर क्रॉस हो चुक है तो लगा तो इंडिया को प्राप्त हुई है कैसे देखने आने वाले ओवस को ना को इंडिया क्या हो जाता है पंदरम देख लो 19 में देख लो अभी भी देख लो आप समझ नहीं आता इधार इतना चाहिए लेकिन किसी भ आप आए तो फटा फट तो दीपक हम देख रहे हैं यहां पर विज्वाल के माध्यम से की जिस तरह से जो है भी बैटिंग न्यूजिलेंड की साथ साथ बजे जब आप लाइव जुड़े थे हमारे साथ जोश बिलकुल अलएक लेवल पर था लोगों का अभी थोड़ा सा जम गई है अच्छे धैर्रे के साथ खेल रहे हैं दो विकेट के बाद अभी तक कोई विकेट आया नहीं है स्वाभावी क्रूप से मायूसी थोड़ा सा दिख जरूर रही है लेकिन उमीदें अभी भी बाकी है उमीद क्या कर रहे हैं किसी जिस जिस रफ्तार में सौरफ ज बिल्कुल बिल्कुल अगर बात की जाए चमतकार की तो क्रिकेट का यहां पर प्रेडिक्शन फेल माना जाता है तो क्या आने वाले ओवरों में आप लोग जो है किसी तरह का चमतकार बिलीव कर रहे हैं क्या डिफनेटली हमें इस पर पूरा ट्रस्ट है क्योंकि बहुत सा लोग यहां पर न्यूजिलेंड को राएंगे 2019 का बदला लेंगे और उसके बाद हम मैं चाहता हूं और हम सारे भारती माने में कह चाहते हैं कि ऑस्ट्रेलिया फाइनल में हराएं और भारत पर जो है दर्शकों से जो स्पेक्टेटर से उनसे बात कर रहें जैसे ही जिदेगा आराज माताची जेव मंदे मात्रव मात्रव चलिए बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-शक्रिया आपका सौरब और आपके जरीये जो दर्शक हमारे साथ जुड़े उनका भी बहुत-बहुत शुक्रिया कैसे मायूसी जोश में तबदील होती है जब हलकी सी उम् खेल भी अगर खेले इंडिया अपना नाचरल गेम भी खेले तो भी जीत दूर नहीं है लेकिन रोकना होगा हर हाल में न्यूजिलेंड के बल्लेबाजों को आगे बढ़ते हैं बजाज फाइनस पर आर्बिया ने बड़ी कारवाई की है बजाज फाइनस पर डिजिटल लेंडिंग गाइडलाइन्स के लंगन पर कारवाई हुई है क्या है ये पूरी खबर एक तासूरी बताएंगी आर्बिया ने जो है एक बहुत बड़ी कारवाई की है बजाज फाइनस लिमिटेट पर और यहां पर बोला गया है कि लोन बांटने पर रोक लगाई गया है यहां जो बजाज फाइनस लिमिटेट के दो लेंडिंग प्रॉड़क्ट से एकॉम और इंस्टा इमाई कार्ड उसका उलंगन किया गया है इन गाइडलाइन्स में साफ कहा गया है कि वो जिसने लोन दिया है लिया है उसको देनी पड़ेंगी इन की फैक्ट स्टेटमेंस में कुछ ट्रांसपेरेंसि नहीं दिखाई गई कुछ जो guidelines में state किया गया था वो नहीं डाला गया जिस वज़ा से RBI ने Bajaj Finance Limited पर loan देने से रोक लगाई है आसान भाशा में अगर हम समझें तो key facts statements मतलब यह कि जब आप loan लेने जाते हैं तो जो lender है वो आपको एक document देगा जिसमें जो भी terms and conditions हैं वो transparent होंगे लेकिन यहाँ पर Bajaj Finance Limited जो loan बांट रहा था खास करके अपने दो lending platforms e-com और insta EMI card के जरिए इन दो products के जरिए जो loan dispersal हो रहा था उसके key facts statements में जो है वो गड़बड़ी पाई गई जिस वज़ा से RBI ने यह बड़ी कारवाई की है Bajaj Finance Limited पर जी तो चलिए इस बीच New Zealand का एक और विकेट जा चुका है तीन विकेट हो गए हैं और मिशल का इस बीच में शतक भी आ चुका है तो दो तरह की खबरे आ रही हैं मैच बड़ा दिल्चस्प है आप भी देख रहे होंगे हम भी update आपको आगे देते रहेंगे फिलाल इजासत दीजिए नमस्कार